हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के कोर्स बीए ऑनर्स फिलोसफी के बारे में बात करने वाले हैं। इसका eligibility Criteria क्या है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेने के लिए आपको पहले eligibility Criteria पता होना चाहिए। ये आप CUET का जो है प्रोस्पेक्टस देख सकते हैं, यूजी एडमिशन्स का दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ का है। तो बहुत सारे बच्चों ने eligibility Criteria 2022 में फुलफिल नहीं किया था, तो आप 2023 में ये गलती ना करें, तो इसलिए मैं आपको पहले ही eligibility Criteria अच्छे से समझा देता हूँ। क्योंकि आप देखेंगे कि CUET में एप्लीकेशन फॉर्म में 6 लाख प्लस कैंडिडेट ने दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट किया था, लेकिन सिर्फ एडमिशन्स फॉर्म के टाइम पे 2 लाख प्लस कैंडिडेट ही फॉर्म फिल कर पाए थे, यानी अप्रॉक्सीमेटली 4 लाख कैंडिडेट एलिजिबल ही नहीं हुए, क्योंकि उन्होंने गलत सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चूज़ कर लिया था। तो चलिए अब मैं आपको एक एक करके इसमें सारी चीज़ें बता देता हूँ। Eligibility for admission in BA honours philosophy. अब क्या eligibility Criteria है, यहाँ पे आपको ये eligibility Criteria लिखा हुआ है दिल्ली यूनिवर्सिटीज़ के प्रोस्पेक्टस में पेज नंबर 33 पे। और क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सब मैं आपको एक एक करके क्लियर कर दूंगा। Program specific, any one language from list A. List A से आपको एक लैंग्वेज लेनी है। ये लैंग्वेज कौन कौन सी है अभी ऊपर आपको मैं दिखाऊंगा। List A, B one, B two, उसमें से आपको एक लैंग्वेज चूज करनी है। Any two subjects from list B one plus दो सब्जेक्ट्स और आपको चूज करने हैं लिस्ट बी वन से, और any one subject from either list B one और लिस्ट बी टू, यानी टोटल आपको जो है चार सब्जेक्ट चूज करने, एक लैंग्वेज, दो सब्जेक्ट लिस्ट बी वन से और एक सब्जेक्ट और चूज करना है, चाहे तो लिस्ट बी वन से चूज कर लीजिए या फिर लिस्ट बी टू से चूज कर लीजिए, लेकिन ये दो सब्जेक्ट तो आपको बी वन से ही चूज करने चाहिए। लेकिन ये कौन से सब्जेक्ट होंगे, ये वही सब्जेक्ट होने चाहिए जो क्लास ट्वेल्थ में आपने पढ़े हैं। बच्चों ने यही गलती करी, कोई से भी सब्जेक्ट चूज कर लिया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ सारे पॉइंट्स कहाँ कहाँ लिखे हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए कौन कौन से कॉलेज ऑफर करते हैं बीए ऑनर्स फिलोसफी। ये सारे कॉलेजेस हैं जो कि ऑफर करते हैं बीए ऑनर्स फिलोसफी। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले list A, B one, B two ये क्या है, ये मैं आपको प्रोस्पेक्टस में सबसे पहले ये दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों के डाउट्स क्लियर हो जाएं। लिस्ट ए से आपको क्या चूज़ करना है, लैंग्वेज। ये रही लिस्ट ए, यहाँ पर आपको ये सारी लैंग्वेज दी हुई है। लिस्ट बी वन ये रही और लिस्ट बी टू ये रही। दो तो आपको यहाँ से चूज़ करने ही हैं एलिजिबल होने के लिए, और एक सब्जेक्ट और आपको चूज़ करना है, चाहे तो लिस्ट बी वन से चूज़ कर लीजिए या फिर लिस्ट बी टू से चूज़ कर लीजिए। ठीक है, मान लीजिए आपने दो यहाँ से चूज़ कर लीजिए, एक यहाँ से, तो आप एलिजिबल हैं। अब मान लीजिए आपने यहाँ से तीन चूज़ कर लिए, बी टू से चूज़ ही नहीं करा, अभी भी आप एलिजिबल हैं। लेकिन आपने यहाँ से एक चूज़ करा, यहाँ से दो चूज़ कर लिए, अब आप एलिजिबल नहीं हैं। और ये सब्जेक्ट्स कौन से होंगे जो भी आप चूज़ करेंगे जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं, यानी आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो साइंस के ही चूज़ करने, कॉमर्स के हैं तो कॉमर्स के ही चूज़ करने, और अगर आर्ट्स के हैं तो आपको आर्ट्स के ही चूज़ करने हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़, कौन से सब्जेक्ट जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़े हैं, यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में लिखा हुआ है, candidate must appear in CUET in only those subjects in which he or she has pass class twelfth. तो क्लास ट्वेल्थ में आपने जो सब्जेक्ट पढ़े हैं सिर्फ और सिर्फ आपको वही सब्जेक्ट चूज़ करने हैं, ठीक है। हो सकता है इस eligibility Criteria में कुछ चेंजेस देखने को मिल जाए 2023 में, और अगर कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो फिलहाल अभी के लिए यही eligibility Criteria और जहाँ तक है यही eligibility Criteria रहने वाला है, ठीक है। बाकी कुछ चेंजेस आएंगे तो आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.